यारिव दियार्थियो, स्वागते अत्वाड मेरे योट्यूब चैनल सहतिक जानकारी थे अज दी इस वीडियो विचा पां सुर्जीत पातर दी काविता एमेना बुत्तां ते डोली जा पाणी दे सारलार्थ ते नाल नाल क्वेश्टन अंसर करांगे वीडियो नू लास्ट तक जरूर देखो ते लगपक दो साल बाद आप खेती बड़ी उनिवरस्टी लू दे आना विचे रिसर्च फैलो भनगे सुर्जीत पातर दी प्रसिद्धी एक सफल गजल कारदे तौरते होई है ते आपने पंजाबी गजल नू बौधिक ते यथार्तिक मसलियां दे नाल जोड के एक नमा मोड देन दा यतन कीता ते गजल देविशे वाल बदे रेत आन दिता है ते आप दियां कुछ नजमा हवा विच लिखे हार गजल संग्रयतों पहला कुलाज किता विच प्रकाशत होई यांसान ते इनना नजमा विच आपने समाजिक ते रासी प्रवन्द उत्टे तिख्छा व्यांग कीता है ते आपने राज्ती प्रवांदी स्थापती दा व्यांग में चितर पेश कीता है ते साधी आजदी इस पाट पोस्तक देवेच एना दी गजल है देखो एमे ना बुत्तां ते डोली जा पानी ये शामिल किती गई है ते इस गजल विच शायर ने परकिर्थेक रंगाच रांग के अपने पावांदी अव्यक्ती किती है ते चलो पाट दे एना दी काविता एमे ना बुत्तां ते डोली जा पानी पहला नाम तो पता लागदा है वि एमे ना बुत्तां ते बुत्त की ने पत्थर दियां मूरतियां वि उन्ना दे उत्ते तू एमे पाणी ना डोली जा भी कोई फैयादा नी डोललन दा ठीक है यह दे बारे गल कीति है य उस खभी ने एक जड़ी न दी एहे रचना एँँए उएक गजल है तेस दे शेयरां वि वि भी ने पानी ते रुखां दे सवन्दाणू परगट कर देयां पानी दे पैदा हो रहे संकत शंदी दुख पर इपाव है जड़े उहों अंकित कीत द सरवर देखो समुंदर दा पानी कहा गया ठीक है इदे विच की कहनदा कभी कभी एक पुजारी नू कहनदा भी हे पुजारी तु एमे पत्थर दे बुत्ता उपते पानी न डोली जा इस दा कोई फ्यादा ने ते नू चाहिदा है के तु इस पानी नू किदरे जाके रुखा उकते वर्सा में ता जो वदन फुलन ते जेकर किसे प्यासे रागी इरने आके इस नल अपनी प्यास ना बजाई तो थोड़ी देर ता के पानी पत्थर रूप हो जावेगा ते किसे काम नहीं आवेगा ते कभी फिर पुछदा है के कौन रुखा तो पत्तियां तोड़ रहा है उस दे जेहा कारण ना स्रोबर दा सुत्ता सारा पानी काम गया है क्योंके ओता रुखा नुपालन दा काम कार रहा है विर्खा दे पीले पत्तर पौना हाथ पे जे उड़ के मिलन गया फिर सागर दा पानी जाद्तो सुनया पुन्या काले चान दी अज डोलन दे उपराले सोच रहा पानी जाद्वी मेरी प्यास बनी है अगन रच्चे ही सुच्चा लगा हार एक सरवर्दा पानी तक की केंदा एदे विच कभी देखो विरुखा ने जदो हवामा दे हाथ गर्मी ते और कारण सुक के पीले होई अपने पीले पत्ते पे जे ता सागर्दा पानी उननों मेलन लई उड़ के गया ते उनना खातर वर्खा कारण लगा जदो सागर्दा पानी ने सुनिया के अज पुन्या परदूशन कारण काले ग्रहने होई चांत दी है ता ओ अपने आपनों डोल के खातम कारण दी उपराले सुच्चन लाग पया ते इसकार के कवी कहनदा है कि जदो उस दी प्यास आगवांग मच्चन लगगी ता उसनों हारे क स्रोवर्दा पानी सुच्चा परतीत होया अर्थात किसे था भी मिलन वाला पानी उस दी प्यास बुजा दिन्दा है चेते आई तू मेननू ते नाले मैं जद भी सूलां दे रुखते वसेया पानी लगगी तू पजे शेहर तेरे दे बिर्खानू शेहर मेरे दा ओदर जावेगा पानी रोवन गे पत्थर तां दुनिया देखेगी कौन सकेगा देख जे रोवेगा पानी तक ही कहनदा देखोए ना लाइना दे विच कभी ओ कहनदा है कि हे प्यारी जदों भी में दा पानी तिखियां सूलां वाले रुखां उते वरेया ता मैंनू तेरी याद आ गई ते नाल ही मैंनू तेरे नाल माने प्यार याद आ गया ते कभी कहनदा है कि हे प्यारी जेकर तेरे शैर दे रुखानों तो पदा सेक लाग गया ता मेरे शैर दा पानी उदास हो जावेगा क्योंके तेरे शैर वेच उसदी अन्होंद कारण ही तो पविच रोख सुक रहे हं किस दी अन्होंद कारण जैनि पाणी दी अन्होंद कारण तो इस करके कभी कह speculative है कि हे प्यारी जे कर पत्थर रोन ता दुनिया देख के हराण रह जावेगी पर जे कर इसता अर्तिव ते पाणी ही रोन लगबे जनी पाणी दी होंदनू ही खत्रा पया गया ता उसनू देखन बाळा बचेगा ही नहीं ता एस येनना दी कविता सुर्जीत पातर जी दी अगी क्वश्ण आंसर देखो एमना बुतन ते डोलि जा पाणी गजल द कभी कौन है ता सुर्जीत पातर बी उत्तरा जेड़ा उसा ड़ा सही होवेगा अपनी पाठ पुस्तक विच दार्ज सुर्जीत पातर दी कविता गजल सरलेक दा नादसो साठाधी होवेगा स रजीत पातर डी रचना है क्यों काम बदा है क्योंके किसे द्वारा बिर्खान यह पतियां तोड़न कारके जनी पत्तियां सोक गगां सोक के जदो सरवर्दे पाणी वा लाग गगां तो ओदों की है सरवर्दा स्रोवर्दा पाणी जड़ा हो काम बोड़ दा बिर्खा पीले पत्तर डैश हाथ पे जे सुर्जीत पातर दी इस गजल दी तोकनू खाली था पारक के पूरा करो देखो इस तरहांदा क्वशन आजांदा जदों इस करके सानू कली कली लानी याद कारनी पवेगी ते दे विच्छा आएगा बिर्खा पीले पत्तर पौना हाथ पे जे पौना आएगा कवी दी प्यास अगन बानन ते उसनू हर सारवर्दा पाणी सुच्चा लगा एक अथन ठीक है जां गलत एवे न बुत्ता ते डोली जापानी काविता दे आएगा रती दस्सो ता एक अथन जड़ा हो ठीक है ते ऐसी सुरजीत पतर दी काविता दे ना आज वंदेत क्वश्चन आंसर ते पहला आपा काविता दे सारला आर्थ पढ़े है सारी काविता नो ते आनल सुनो ते याद करो कली-कली लाइन याद करनी है काविता दी तांके जे फिलिंग दी ब्लैंक सौन ताओ भी तो हाड़ याद होनगे चाहिदी है भी केड़ी लाइन दे वेच केड़ा खरावेगा चैनल नो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाओ तांके हर वीडियो दा नोटिफिकेशन तो हर डिपल सब तो पहला पहुंच सके